वेलकम तो स्प्लेंडिड मॉम सब्सक्राइब टो चैनल एंड हिट बेल आइकन तो गेट नोटिफिकेशन आफ आवर लेटेस्ट वीडियोग तो हेलो मॉमोई। हेलो, वेलकम तो स्प्लेंडिड मॉम सुखा सकती है। चैनल पडेस्ट बेल कोच्चों करते हैं। बच्चों को काउंटिंग भी आती है। उसके बाद counting के बाद हम जब big and small की concept की तरफ आते हैं तो हम अगर इस तरह की drawing बना के देंगे और बच्चे से कहेंगे कि इसमें big कौन सा है और small कौन सा है आपको बता दे तो वो counting करने लगेगा और ये more and less वाला concept उसे लगेगा instead of big and small क्योंकि बच्चे ना more and big को यहां relate नही सिस्टम में more big या less small in concept को relate नहीं कर पाएंगे so drawing के तुरू आप बिल्कुल मत सिखाएं स्टार्टिंग में आए देखते हैं आप कैसे सिखा सकती हैं आप क्या करिए इस तरह की scale ले लीजिए हम पहले single digit comparison करेंगे single digit में big कौन सा है और small कौन सा है कैसे पैचानना है बच्च भी concept आप छोटे बचों को सिखा दे चाहे एडिशन हो सप्रैक्शन हो number scale के तुरू अगर आप समझाएंगे तो उन्हें आसान लगेगा तो पहले आप इस तरह की एक number scale ड्रॉ करिए single digit वाली one two nine एक example हम यहां लेंगे nine and four so nine and four में big number कौन सा है और small number कौन सा है यह कैसे decide करें बच्चे को बताइए कि जब वो number लिख रहा है या बोल रहा है one two three four five six seven eight nine जब वो बोल रहा है nine and four में जो number पहले आता है वो है small और जो number बाद में आता है वो है big so जब वो number बोल रहा है one two three four so four पहले आया so this is the smaller number इसके बाद आता है nine so nine is the bigger number so इसमें हो गया smaller number four सी तरा से seven and five seven and five में bigger कौन सा है और smaller कौन सा है यह कैसे decide करें जब वो number बोल रहा है तो पहले कौन सा आता है seven and five में one two three four five so 5 पहले आ गया so 5 is the smaller number इस तरह से आप उसे explain कर सकती है अब देखते हैं double digit को आपके से explain कर सकती है suppose 42 and 26 इस number में उसे decide करना है कि big कौन सा है और small कौन सा है इस तरह के double digit में आपको क्या करना है जो left side वाला number है इनको देखना है 4 and 2 right वाले numbers को ignore करें 2 and 6 को सिर्फ left वाले numbers को देखिए 4 and 2 जो 10th place में 4, 2 इसमें से decide कर सकते हैं कि कौन सा big है और कौन सा small है 4 and 2 4 and 2 में कौन सा number पहले आता है वो है 2 उसके बाद आता है 4 so 2 26 is the smaller number इस तरह से double digit भी आप explain कर सकती है बच्चे को कि सिर्फ left number वो देखे 4 and 2 और उसके basis पे वो decide कर सकता है कि smaller number कौन सा है और bigger number कौन सा है suppose 79 and 34 इन दोनों में कैसे decide करें so क्या करना है left side जो number है यहां पर 3 and 4 इन दोनों में decide करना है कि कौन सा पहले आता है जो कि smaller number होगा so 7 and 3 में आप अगर देखे तो 3 पहले आता है 7 बाद में आता है so 3 पहले आता है इसलिए यह हो गया smaller number इस तरह से आप उसे explain करें कुछ cases होते हैं जहां पर 10th value सेम होता है यानि एक example में लेके बताती हूँ 43, 48 अगर आप यहां पर देखे तो left वाला number जो 10th value है 4 and 4 दोनों सेम है इस तरह की situation में वो right number देख सकता है 3, 8 3 और 8 में पहले कौन सा आता है 3 1, 2, 3 पहले आया 8 बाद में आया so 3 पहले आया इसलिए यह हो गया smaller number 43 is the smaller number 48 is the bigger number 62, 63 क्योंके 10th place value number same है 6 and 6 same है हम right वाला number देखेंगे 2 and 3 so 2 and 3 2, 3 2 पहले आता है इसलिए this is a smaller number इस तरह से बच्चे से कहिए एक number जब smaller होता है तो दूसरा bigger automatically हो जाता है so आपको bigger number and smaller number दोनों अलग-अलग सिखाने की जरूरत नहीं है उसको जब smaller number आप सिखाएंगी तो automatically दूसरा number big होता है यह आप समझाएए इस तरह से आप दोनो bigger number and smaller number concept एक साथ उसे explain कर सकती है चाहे वो single digit हो या double digit हो या double digit में जो 10s value same होता है उसको भी आप असानी से explain करके उन्हें समझा सकती है I hope आपको यह video helpful लगा मुझे comment करके जरूर बताए चैनल को भी subscribe जरूर करें Happy Parenting from Splendid Moms Happy Parenting from Splendid Moms Give us a thumbs up if you like the video Subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos